हाई फ्रेंड्स आज हम लोग कास्टिग लेनो फॉर्स थेरम की बारे में देखेंगे क्या कहता है यह थेरम चले शिरुआत करते हैं सबसे पहले इसका डेफिनिशन पार्ट पढ़ लेते हैं इसकी बाद मैं आपको समझा दूँगा कस्टिग लेनो फॉर्स थेरम स्टेट रटट एनि मेंबर सब्जेक्टेट टू एनि एनिक्स कोर्ट कीसे मतलब क्या है हम एक सिंप्ली सपोर्ड़ रीम कंसिर करते है इस इस्प्ली सपोरड़ रीम है A and B, ठीक है, इसके उपर क्या बोला है, system of forces, system of forces मतलब एक force नहीं है, कई सारे force है, जैसे कि यह हो गया P1, यह P2, P3, ऐसे कई सारे force है, जो कि PN, ठीक है, कई सारे force है, तो इन forces के कारण इस beam में deflection आएगा, है ना, इस तरीके से इस beam में deflection आएगा, लेकिन इस P1 लोड के कारण, जो deflection आएगा, वो होगा, Y1, इस P2 के कारण, जो deflection आएगा, वो होगा, Y2, P3 के कारण, जो आएगा, वो होगा, Y3, और PN के कारण, जो आएगा, वो होगा, YN, चीक है, यह है deflection due to load तो कास्टिक लोट थेरम क्या कहता है अगर हमें deflection find करना है deflection y से दिनोड किया जाता है deflection अगर find करना है तो हमें partial derivative लेना पड़ेगा strain energy का मतलब partial derivative को sign आपको मालू होगा यह डो का sign partial derivative डो u upon with respect to that force मतलब आपको जिस point पे deflection निकालना है आपको उस point का strain energy का partial derivation लेना पड़ेगा with respect to that load इसका मतलब क्या है member a b carries a load p1 p2 p3 अपको pn चीक है तो इसमें कास्टिक लेनो थेरम क्या कहता है कि y1 अगर आपको निकालना होगा आपको अगर यह deflection y1 निकालना होगा तो आपको strain energy का partial derivative अपन उस load का partial derivative निकालना पड़ेगा किस लोड का p1 अगर आपको y1 निकालना है तो p1 यह आपर लेना पड़ेगा वैसे ही similarly अगर आपको deflection at y2 निकालना है तो आपको strain energy का partial derivative with respect to that load p3 sorry p2 वैसे ही अगर आपको y3 निकालना है तो डो u अपन दो p3 वैसे ही अगर आपको y n निकालना है तो डो u अपन दो pn जहां पर u है आपका strain energy है आपको बता होगा u से denote किया जाता है strain energy को strain energy का लंबा चोड़ा formula है वह formula कैसे आया वह हमने derive किया है strain energy का formula उसका लिंक में आपको इसके description box में दे दूँगा आप वह video देख सकते हैं कि strain energy का formula कैसे derive होता है क्योंकि strain energy का formula आगे काम आने वाला है strain energy के दो वीडियो से एक वीडियो में strain energy का formula derive किया है और second video में gradually applied load actually applied load उनके formula derive किये तो वह दो वीडियो जरूद देख लेना तब आपको strain energy का concept समझ में आ जाएगा अभी आपको क्लास्टिक लेनों सेरम तो समझ में आ गया होगा कि क्लास्टिक लेनों सेरम क्या कहता है अगर आपको किसी भी point पर deflection निकालना है तो आपको उस point का partial derivatives strain energy with respect to point लेना पड़ेगा मतलब कि अगर आपको Y1 निकालना है तो आपको 2U upon 2p1 लेना पड़ेगा अगर आपको काश्टिक लेनों फर्स थेरम तो कॉंसेप्ट समझ में आया होगा वुडियो पसंद है तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू